दोस्तों, आज मैं आपके साथ गंदी हो चुकी, डर्टी हो चुकी toilet को साफ़ करना शेयर करूंगी। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल दोस्तों, मुझे आपके साथ ऐसे गंदी toilet को शेयर करना बहुत ऑड फील हो रहा है। मैंने पहले एक वीडियो शेयर की थी जिसमें मैंने नॉर्मल जो हमारी toilet होती है उसे साफ़ करके दिखाया था। तो मुझे बहुत कमेंट आ रहे हैं कि मैम आप तो साफ़ toilet को ही साफ़ कर रहे हैं, आप गंदी toilet को साफ़ करके दिखाएं। तो इसीलिए मैंने काफ़ी टाइम से इस toilet को साफ़ नहीं किया था, तो आज आपके साथ गंदी toilet को साफ़ करना शेयर कर रही हूँ। वैसे तो मार्केट में हमें toilet साफ़ करने के लिए बहुत से क्लीनर मिल जाते हैं, टैबलेट्स मिल जाती हैं, लेकिन उनसे इतना अच्छा रिजल्ट भी नहीं मिलता और वो बहुत कॉस्टली भी होते हैं जो हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं होता। इसीलिए आज मैं दोस्तों आपके साथ बहुत ही सिंपल सी दो चीज़ें शेयर करने वाली हूँ जो हर किसी के घर में होती है। उनमें आपका कोई ज़्यादा खर्च भी नहीं होगा और आपको मेहनत भी ज़्यादा नहीं करनी पड़ेगी। गंदी हो चुकी toilet को चमकाने के लिए दोस्तों जहाँ पर आपको यूज़ करना है कोई भी डिटर्जेंट पाउडर, डिटर्जेंट पाउडर भी या फिर आप लिक्विड भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने दो चम्मच के करीब डिटर्जेंट पाउडर डाला है और अब दो चम्मच के करीब ही मैं बेकिंग सोडा डाल रही हूँ, जिसे हम खाने वाला सोडा बोलते हैं। इसके साथ हम लेंगे थोड़ा सा वाइट विनेगर, जिसे सिरका भी बोला जाता है। वाइट विनेगर जमे हुए दाग धब्बे स्टेन्स जो होते हैं, जो हमारी toilet में पीलापन आ जाता है, उसे साफ़ करने का काम करता है। और बेकिंग सोडा जो होता है वो जमी हुई गंदगी, जो जिद्दी गंदगी, जो जिद्दी से दाग आ जाते हैं, उसे साफ़ करने का काम करता है। और डिटर्जेंट पाउडर आप जानते ही हैं कि वो सफाई का काम करता है। अब मैं सबसे पहले अपने हाथों पर ग्लव्स पहनूंगी और एक स्क्रबर लूँगी जो मैंने अलग से toilet के लिए रखा है। उस स्क्रबर के साथ मैं सारी toilet के अंदर, बाहर, ऊपर, नीचे हर जगह पर मैं toilet के इस पेस्ट को लगा दूंगी। बिलीव मी दोस्तों, बहुत ही इफ़ेक्टिव चीज़ बनती है इन तीनों चीज़ों को मिलाने से। इससे आपकी toilet पर जो पीलापन आ चुका है, जो हार्ड वाटर के स्टेन्स आ जाते हैं, जो नीचे कालापन सा आ जाता है, किसी भी किस्म के जिद्दी दाग हो, वो सभी इस पेस्ट से निकल जाते हैं। अब सारा ऊपर लगाने के बाद इस पेस्ट या इस लिक्विड को जो भी बचा हुआ है उसे हम toilet के बीच डाल देंगे, क्योंकि नीचे तक जो toilet में गंदे दाग लगे हैं, जो जमी हुई गंदगी है, वो भी साफ़ हो जाएगी। इस पेस्ट को अप्लाई करने के बाद इसे हम पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे, क्योंकि जो विनेगर और मीठा सोडा हमने डाला है वो अपना काम कर सके। अब पाँच मिनट हो चुके हैं तो मैं toilet ब्रश लेकर नीचे से थोड़ा रगड़ लूँगी, क्योंकि नीचे काफ़ी जमी हुई गंदगी है, इसलिए हमें थोड़ा सा हल्के से हाथों से रगड़ना पड़ेगा। हमें इसमें ज़्यादा कोई मेहनत नहीं करनी, बस पेस्ट को लगा के पाँच मिनट के लिए छोड़ दे और हल्के हाथों से रगड़ लें। हमें हल्का सा तो दोस्तों रगड़ना ही पड़ेगा। अगर मैं आपको कह दूं कि आप बस पाँच मिनट के बाद ऐसे ही पानी छोड़ दे, फ्लश कर दे तो आपकी toilet साफ़ हो जाएगी। दोस्तों ये सिर्फ कहने की बात होती है, ऐसी toilet साफ़ नहीं होती। दोस्तों रियलिटी में ऐसा कुछ होता नहीं है, लेकिन अगर आप इस पेस्ट के साथ toilet को साफ़ करते हैं तो आपको ना मात्र मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत कम समय आप toilet को साफ़ कर लेंगे। हल्का सा रगड़ने के बाद मैंने पानी छोड़ दिया और अब जो toilet की बाहर वाली साइड है, ऊपर नीचे सभी जगह पर मैं इसे साफ़ कर लूँगी और फिर बाद में आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिजल्ट।
तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों, देखिए पहले जो बहुत बुरी तरह गंदी हो चुकी toilet थी वो अब कैसे चमकने लगी है। होप आप सबको वो जो आप कमेंट कर रहे थे कि आप मैं अगर गंदी toilet आपको साफ़ करके बताती हूँ तो आप समझ पाएंगे कि हाँ सच में वो साफ़ होती है, आपको उसका रिजल्ट मिल गया होगा।